एक बार फिर से आप सबी का स्वागत है चैप्टर है इवापरेशन और आज को टॉपिक है इवोपरेटर एकोनॉमी आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इवोपरेटर की एकोनॉमी क्या होती है और क्या होता है इसका फॉर्मूला और कैसे इसको हम बढ़ा सकते हैं और साथी साथ इसको हम एक्जाम्पल के द्वारा भी समझेंगे तो चलिए सुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले ये जान लेते हैं कि इवोपरेटर क्या होता है इवोपरेटर एक ऐसा equipment है जिसकी help से हम evaporation की process को कराते हैं इस दौरान solution में उपस्थित solvent को solution से हटा कर solution की concentration को increase किया जाता है और समानेता ये देखा गया है कि जो solvent होता है वो water होता है तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इवोपरेटर एकनॉमी जो से हम steam एकनॉमी भी कहते हैं तो किसी इवोपरेटर को दी जाने वाली पर किलोगराम steam के दौरा इवोपरेटिट किलोगराम वाटर के नंबर को इवोपरेटर की एकनॉमी कहते हैं आप चाहें तो इसे इस तरह भी लिख सकते हैं कि किसी evaporator को दी जाने वाली प्रती किलोगराम स्टीम के दवारा evaporated किलोगराम वाटर के नंबर को evaporator की economy कहते हैं और इसका जो formula होता है वो होता है evaporator economy equal amount of water evaporated upon amount of steam used चलिए अब इसको हम example के दवारा समझते हैं मान लीजिए हमारे पास एक evaporator है जोसको हम 1 kg steam देते हैं और उस 1 kg steam के दवारा 0.5 kg water evaporated होता है या फिर आप कह सकते हैं vaporized होता है अब इन values को हम formula में रखते हैं तो amount of water evaporated है 0.5 kg और amount of steam used है 1 kg जब हम इसे solve करेंगे तो इसका answer आएगा 0.5 तो इसका मतलब यह हुआ कि evaporator की economy हुई 0.5 अब दोस्तों यहां से लेकर यहां तक एक statement है जिसमें लिखा है कि यह जो single effect evaporator होता है उसकी economy हमेशा एक से कम होती है ऐसा इसलिए होता है यह जो single effect evaporator है इसके अंदर जब process होती है तो pressure increase होता है मतलब बढ़ता है और pressure के increase होने की वज़े से vaporization water की latent heat decrease होती है मतलब कम होती है यही वज़ा है कि जब single effect evaporator को पर किलोगरान steam दी जाती है तो उससे जो water evaporated होता है उसकी value हमेशा एक से कम होती है मतलब इस evaporator की जो economy होगी वो हमेशा एक से कम होगी तो अब सवाल यह बनता है कि कैसे हम evaporator की economy को बढ़ा सकते हैं तो अगर हम produce होने वाली vapor को reuse करें तो हम evaporator की economy को बढ़ा सकते हैं इसके लिए यहाँ पर दो method बताए गए हैं पहला है multiple effect evaporation system का use करके दुसरा vapor को recompress करके तो चलिए अब इनके बारे में जान लेते हैं तो पहले वाले method में यह बताया है कि अगर हम एक से ज़्यादा evaporator मतलब multiple effect evaporation का use करते हैं तो हम economy को बढ़ा सकते हैं अब जैसे की diagram में आपको multiple effect evaporation system दिखाई दे रहा है तो यह जो पहला वाला evaporator है जब हम उसको per kilogram steam देते हैं और vapor produce होती है तो उसे हम दुसरे वाले evaporator में ऐसा heating medium मतलब steam के रूप में use करते हैं और जब दुसरे वाले evaporator से vapor मिलती है तो उसे हम आगे वाले evaporator में heating medium के रूप में use करते हैं तो इस तरह से हम per kilogram steam के दुवारा लगभग 2.5 kilogram water को evaporated कर सकते हैं अब अगर हम इसे solve करेंगे तो evaporator की economy एक से ज़ादा होगी तो हम कह सकते हैं कि multiple effect evaporator की economy एक से ज़ादा होती है और दुसरा method है vapor recompression इसका use खास कर single effect evaporator के लिए किया जाता है इसमें होता क्या है इसमें जब process होती है और जो हमको vapor प्राप्ट होती है उसे हम recompressed करते हैं जिससे उसका temperature increase हो जाता है और फिर इसको हम दुबारा से इसी evaporator में as a heating medium यूज़ करते हैं और इसी के साथ दोस्तों यह topic है पर खत्म हुआ उम्मीद करता हूँ यह video आपके लिए useful है तो please video को like कर देना कुछ भी पूछना हो तो comment के माध्यम से पूछ सकते हो मिलता हूँ आप से next video में तब तक के लिए good bye तो आप सकते हैं